हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं हूं आर के। आज हम बात करेंगे शॉर्ट डिटेल स्टडी, क्योंकि शॉर्ट डिटेल स्टडी जो हम बात करेंगे वर्तमान में चल रहे हैं अलग अलग डिजीज जैसे white fungus और black fungus, इनकी बात करेंगे हम। तो आज के जो हमारे महत्वपूर्ण बिंदु होंगे वो होंगे black fungus, white fungus, epidemic, pandemic, endemic, इनकी बात करेंगे। फिर बात करेंगे एक्ट जो है 1897 उसकी बात करेंगे और इनका सॉल्यूशन क्या है, जो white fungus और black fungus है इनका सॉल्यूशन क्या है। दूसरी कोविड लहर को नियंत्रित करने से पहले ही देश के चिकित्सक पेशेवरों के सामने black fungus के रूप में एक और चुनौती तीव्रता के साथ अपने पैर पसार रही है। यह रोग ज़्यादातर कोविड नाइन्टीन से पीड़ित या ठीक हो चुके मरीजों में देखा जा रहा है। That means कि जो black fungus रोग है वो कोविड नाइन्टीन के पेशेंट जो ठीक हो चुके हैं उनके अंदर देखा जा रहा है। इसको देखते हुए गुरुवार को केंद्र द्वारा राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से महामारी रोग अधिनियम 1897 के तहत black fungus को एक उल्लेखनीय बीमारी मानते हुए महामारी घोषित करने का आग्रह किया गया है। साथ ही राज्य और केंद्रशासित प्रदेश सरकारी और निजी अस्पतालों के लिए सभी संदिग्ध और पुष्ट मामलों की रिपोर्ट करना अनिवार्य समझा। That means कि जो ये black fungus है इसको महामारी घोषित कर दिया गया है। इसके बाद तमिलनाडु, उड़ीसा, गुजरात और चंडीगढ़, साथ ही साथ तेलंगाना और राजस्थान, छह राज्यों ने इसको महामारी घोषित कर दिया black fungus को। तो कौन राज्यों ने किया? छह राज्य, तमिलनाडु, उड़ीसा, गुजरात, चंडीगढ़, तेलंगाना और राजस्थान। इन छह राज्यों ने क्या कर दिया इसको पेंडेमिक, सॉरी पेंडेमिक नहीं, इपेडेमिक लोकल बीमारी जो घोषित कर दिया है, महामारी घोषित कर दिया है। अब जानते हैं black fungus है क्या। इस फंगस का नाम म्यूकोमाइकोसिस, आप नाम सुने होंगे, है, जो कि एक गंभीर बीमारी तथा दुर्लभ फंगस संक्रमण है। यह एक गंभीर है लेकिन दुर्लभ फंगस संक्रमण है जो म्यूकरमाइसिटिस के नाम फफूंद के कारण होता है। जो इस फफूंद का नाम है वो है म्यूकरमाइसिटिस, जो आपको याद करने योग्य है ये फफूंद का नाम। हाल ही में भारत में तेजी के साथ बढ़ते इसके मरीजों की संख्या चिंता का विषय बनी जा रही है। आइए जानते हैं कि black fungus प्रभावित किसको करता है। यह फेफड़े और मस्तिष्क को प्रभावित कर सकता है और इसमें मृत्यु दर उच्च है। That means कि इसके जो मोर्टेलिटी रेट है वो 50% है। अगर 100 पेशेंट इसके हैं तो 50% की डेथ होने की संभावना है। और यह संक्रमण उन लोगों में देखा जा रहा है जो या तो कोविड से पीड़ित हैं या उससे उभर चुके हैं। कर्नाटक, उत्तराखंड, तेलंगाना, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, हरियाणा, Bihar और कई अन्य राज्यों में black fungus के मामले सामने आए हैं। महाराष्ट्र में इसके 1500 से अधिक मामले जबकि 90 मौतें हो चुकी हैं। इसके अलावा कल तक हरियाणा में इसके 226 और तेलंगाना में 80 मामले सामने आए थे, जबकि गुजरात और मध्य प्रदेश में भी उच्च संख्या में इसके मामले देखे जा रहे हैं।
और मौजूदा black fungus के तेजी के साथ देश के कई राज्यों में बढ़ते प्रकोप को देखते हुए इसके प्रसार को रोकथाम के लिए इसे endemic घोषित करने की आवश्यकता महसूस की जा रही है, जिससे कि सरकार इसके लिए उपयुक्त उपाय कर सके। अभी आपने एक टर्म सुना होगा endemic, फिर होता है पेंडेमिक और एक होता है इपिडेमिक। तो इसकी बात करेंगे, ये endemic क्या होता है, इपिडेमिक क्या होता है और पेंडेमिक क्या होता है। इपिडेमिक क्या होता है कि महामारी शब्द का प्रयोग तब किया जाता है जब एक संक्रमण रोग मुख्य रूप से वायरल मूल का किसी दिए गए शहर, क्षेत्र या देश में और एक निश्चित अवधि के लिए बड़ी संख्या में लोगों तक पहुंचता है। कुछ चर्चित महामारियों में जीका वायरस, चिकनगुनिया, डेंगू बुखार, टाइफाइड, सार्स, पश्चिम अफ्रीका में इबोला वायरस महामारी आदि शामिल है। देखो होता क्या है कि जैसे एक निश्चित क्षेत्र है, हम बात करें कंट्री के अंदर एक निश्चित कोई फील्ड है जहां ये जो बीमारी है वो फैली हुई है, तो इसको हम कहेंगे इपिडेमिक। जैसे देश के बाहर नहीं गई है या कोई राज्य उसके अंदर फैली हुई है, राज्य के अंदर जो वायरस फैला हुआ है या जो बैक्टीरिया फैली हुई है उसको हम कहेंगे इपिडेमिक। अब हम बात करेंगे पेंडेमिक। जैसे इसमें कोरोना है, ये पेंडेमिक में है, तो पेंडेमिक क्या होता है? पेंडेमिक तब होता है जब एक महामारी राष्ट्रीय सीमाओं से परे एक महाद्वीप में या दुनिया भर में फैल जाए। इससे गंभीर बीमारी की स्थिति बनती है जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में आसानी से फैल जाती है, इसलिए इसका प्रभाव एक बड़े भौगोलिक क्षेत्र में होता है। इतिहास में कई भी विनाशकारी पेंडेमिक रही हैं, जैसे black death, plague, Spanish flu, चेचक और वर्तमान में एड्स, तपेदिक, Ebola, swine flu, bird flu इत्यादि। और जो कोरोना चल रहा है इसमें 2019 वाला कोविड नाइन्टीन और अभी तक जो चल रहा है ये भी एक पेंडेमिक है। अब बात करेंगे हम endemic की। Endemic क्या होता है? यह एक स्थानीय रोग है और आबादी के एक बड़े हिस्से को प्रभावित करता है। यह स्थिर अवस्था में रहता है लेकिन आबादी से गायब नहीं होता है। चिकन पॉक्स को एक स्थानीय रोग है के तौर पर वर्गीकृत किया गया है। तो चिकन पॉक्स जो था इसे एक लोकल एरिया में था, ये नहीं कि पूरे वर्ल्ड में या पूरे जो बड़े क्षेत्र हैं वहाँ फैला है। एक लोकल है, जैसे मान लो प्रदेश का कोई जिला है वहाँ फैला है, तो इसे कहेंगे endemic. That means कि बहुत बड़े लेवल पे नहीं फैला, एक निश्चित लेवल पे है, तो इसको कहेंगे हम endemic. यहाँ देखो आप तीन ग्राफ अलग अलग दिखाए गए इसमें देखो endemic की जो बात करेंगे एक निश्चित क्षेत्र में होता है और वो हमेशा वहाँ रहता है, ये नहीं कि खत्म हो जाएगा, नहीं, वहाँ रोग रहता है और वहाँ लोगों को होता है, लेकिन एक निश्चित कम्युनिटी में, जैसे किसी जिले में है तो वहाँ फैला हुआ है, इसको कहेंगे endemic. फिर पेंडेमिक क्या होता है कि इससे ऊपर उठ के, जिले से ऊपर उठ के किसी राज्य में है या एक राज्य में, दो राज्यों में फैला हुआ है, एक निश्चित भौगोलिक भूभाग में अगर फैला हुआ है, जैसे मान लो तो India में हुआ इस क्षेत्रों में, तो जो एक निश्चित क्षेत्र में हो, मान लो ये अफ्रीका का क्षेत्र है, किसी एक देश में हो गया, तो निश्चित क्षेत्र में तो उसे कहेंगे हम पेंडेमिक। लेकिन अगर ये यहाँ से उठ के बीमारी यहाँ भी फैलती है, इस महाद्वीप में पहुँच जाती, इस महाद्वीप से इस महाद्वीप पहुँच जाती है, मतलब जो बीमारी अलग अलग महाद्वीपों में हो गई, एक देश से उठ के और दूसरे देश में, दूसरे से अलग देश में, और एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप में, तो इसको हम क्या कहेंगे? पेंडेमिक। यहाँ भी मान लो है, यहाँ भी है इसका प्रकोप, इसका प्रकोप यहाँ भी है, जैसे ये देखो, तो उसको क्या कहेंगे? पेंडेमिक। ये देखो पेंडेमिक का ग्राफ बनाया हुआ है। endemic क्या होता है? एक निश्चित भूभाग में, यहाँ देखो ये बनाया है सिर्फ यहीं पे है, तो इसको क्या कहेंगे हम? इपेडेमिक कहेंगे। ये देखो आप endemic, ये देखो निश्चित क्षेत्रों में, ये नहीं कि हर जगह फैला हुआ है। अगर इस क्षेत्र में तो वहीं फैला हुआ है, उसी लोकल क्षेत्र में, ये नहीं कि हर जगह फैल गया है। फिर देखो आप पेंडेमिक, सॉरी इपेडेमिक, यहाँ देखो इतने ही क्षेत्र में है, ये नहीं कि यहाँ से उठ के फिर इस कॉन्टिनेंट में चल जाए, इस महाद्वीप में जाए, इस महाद्वीप जाए, ऐसा नहीं है। लेकिन अब बात करेंगे पेंडेमिक से, कोरोना हो गया, स्पेनिश फ्लू था, प्लेग था, इस कॉन्टिनेंट में था, इधर भी पूरे देश में फैला है, फिर इसमें भी चला गया, अफ्रीका सॉरी अफ्रीका से उठ के अमेरिका में चला गया, फिर एशिया में आ गया, यूरोप में चला गया, ऐसे हर एक कॉन्टिनेंट में चला गया, तो इसको नाम देते हैं पेंडेमिक। जो एक लोकल क्षेत्र में उसे क्या कहेंगे? endemic. और जो एक किसी देश के अंदर है उसे क्या कहेंगे? इपेडेमिक। अब देखो बात करेंगे एक्ट अठारह सौ सत्तानवे की। ये जो एक्ट था इसलिए बनाया गया कि कोई भी महामारी या इपेडेमिक जो होता है किसी भारत के अंदर या किसी भी और देश के अंदर अगर ऐसा आ जाए, स्पेशली भारत ने बनाया था अपने लिए अठारह सौ सत्तानवे में, तो क्या करते हैं कि इसको लागू करके क्या करते हैं कि लोगों पे अपना नियंत्रण, जैसे लॉकडाउन किया गया तो इसको एक्ट को लगा दिया गया था, वैसे ही एक्ट को लगा के और उस निश्चित क्षेत्र में अपना सरकारें जो अपना रूल नियम है उसको लागू करती हैं। तो ये जो होता है ये एक्ट बनाया गया था अठारह सौ सत्तानवे में, तो ये एक्ट अठारह सौ सत्तानवे के नाम से जाना जाता है। इसका प्रयोग महामारी के संकट के समय में किया जाता है। यूनियन कैबिनेट ने बीते साल एपिडेमिक डिजीज एक्ट 1897 में संशोधन के लिए अध्यादेश को मंजूरी दे दी थी। अध्यादेश में सुनिश्चित किया गया था कि महामारी जैसी किसी भी स्थिति में हेल्थ केयर वर्कर्स के खिलाफ किसी भी रूप में की गई हिंसा और संपत्ति को पहुंचाया गए नुकसान के लिए जीरो टॉलरेंस होगा। अब बात करते हैं white fungus की। राज्यों में black fungus को महामारी घोषित किया। सफेद फंगस नामक संक्रमण भी कुछ लोगों को प्रभावित करता पाया गया है। Bihar के पटना में सफेद फंगस के ये नए मामले मिले हैं और यह संक्रमण black fungus से भी खतरनाक है। यह संक्रमण कम लोग कम रोग प्रतिरोधक क्षमता के कारण हो सकता है, जिनके अंदर इम्यूनिटी पावर कम है। यहाँ साफ साफ लिखा है कि कम रोग प्रतिरोधक क्षमता मतलब जिनके अंदर इम्यूनिटी पावर कम है उन पे white fungus का प्रभाव ज़्यादा देखा जा रहा है। ये आप देखो white fungus का ऐसा फिगर होता है जो नॉर्मली साइंटिफिक व्यू से देखा जाता है।
अब देखो white fungus पता कैसे चलेगा। White fungus में मरीजों में कोविड जैसे लक्षण दिखाई देते हैं, लेकिन टेस्ट निगेटिव आता है। इसकी पहचान सीटी स्कैन या एक्सरे के जरिए की जाती है। White fungus न केवल फेफड़े को बल्कि शरीर के अन्य हिस्से को भी प्रभावित कर सकता है, जिसमें नाखून, त्वचा, पेट, गुर्दे, मस्तिष्क, जननांग और जो प्राइवेट पार्ट्स है वो भी शामिल है। तो इनको जो है इन्फेक्टेड कर रहा है। पिछले वीडियो में मैंने इसको बताया होगा, तो आप अगर डिटेल्स जाना चाहते हैं पिछले वीडियो में देख सकते हैं। बट जो दिक्कत क्या है white fungus में कि आपको कोविड हुआ है, माफ़ी चाहूँगा, आपको ब्लैक white fungus है, बट आपको पता नहीं चला। सिमिलर जो लक्षण है जो कोविड में होता है वही इसमें भी है, लेकिन आप में कोविड नहीं होगा। जब आप टेस्ट कराओगे तो आप निगेटिव आओगे। और इसके अंदर क्या होता है कि सीटी स्कैन कराने के बाद ही पता चलता है कि आपको कोविड है या white fungus है। अब आइए जानते हैं इसका सोल्यूशन क्या है। इस संक्रमण के उपचार के लिए जरूरत है एक ऐसी संस्था की जिसमें अन्यों के साथ नेत्र सर्जन, ईएनटी विशेषज्ञ, सामान्य सर्जन, न्यूरो सर्जन और डेंटल शामिल हों और एंटी फंगल दवा के रूप में एम्फोटेरिसिन बी इंजेक्शन हो। बाबत इंडियन मेडिकल एसोसिएशन द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर पात्र दवा कंपनियों को एम्फोटेरिसिन बी के निर्माण की अनुमति देने का आग्रह किया गया है। तो जो इस फंगल डिजीज का जो मेडिसिन है वो है एम्फोटेरिसिन बी। अगर ये आपको इसको हम हमें जितना अधिक प्रोडक्शन होना चाहिए उतना करना चाहिए, क्योंकि एम्फोटेरिसिन बी हम इसी फंगल डिजीज में प्रयोग करते हैं। दोस्तों अगर आप अभी तक हमारे study booster को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो साथ ही साथ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए और शेयर करिए। धन्यवाद।